आप सुन रहे हैं वैशाली के नगरवधु, अध्याय नियुक्त। हर्षदेव विक्षिप्त अवस्था में देश विदेश की खाक छानता हुआ वितिभय नगरी में जा पहुँचा। उन दिनों इस नगर में उत्तरायण नाम के राजा का राज्य था। हर्षदेव की दशा अत्यंत शोचनीय हो गई थी। उसके वस्त्र गंदे और फटकर चिथड़े हो गए थे। सिर और दाढ़ी के बाल बढ़कर परस्पर उलझ गए थे। उसकी दशा एक पागल भिखारी के समान थी। वैशाली को विध्वंस करके अंबपाली को हस्तगत करने की तीव्र प्रतिहिंसा उसके मन और नेत्रों में व्याप्त थी। परंतु इस महत्व कार्य को करने योग्य उसमें ना तो चरित्र बल ही था, ना योग्यता। वह यूँ ही अस्त व्यस्त भटक रहा था। भूख और थकान से जर्जर हर्षदेव ने नगर के बाहर स्थित एक चैत्य में आकर विश्राम किया। सघन वृक्षों की शीतल छाया में लेटते ही उसे गहरी नींद आ गई। उसी समय एक वृद्धा स्त्री ने उसे देखा। वह एक ऐसे ही अनाथ पुरुष की खोज में ही थी। हर्षदेव को अनाथ जानकर वह बहुत प्रसन्न हुई। जब उसने देखा कि वह स्वस्थ, सुंदर और तरुण है तो वह और भी संतुष्ट हुई और संतोष की दृष्टि से उसे देखते वहीं बैठ गई तथा उसके जागने की प्रतीक्षा करने लगी। थोड़ी देर बाद हर्षदेव ने जागकर वृद्धा को अपने सम्मुख बैठे देखा और कहा, माते, क्या मैं तेरा कुछ प्रिय कर सकता हूँ? कृत पुण्य होकर जात। कृत पुण्य कौन है? वह मेरा इकलौता बेटा था। अच्छा वह कहाँ है? वह अपने तीन जहाज़ भरकर ताम्रपर्णी को और सार्थवाही जनों के साथ गया था। अब सार्थवाही जनों ने लौटकर बताया है कि मार्ग में इसके जहाज़ तूफ़ान में फंसकर डूब गए। उन्हीं के साथ मेरा वह प्रिय पुत्र भी डूब गया। वह इस नगर के प्रसिद्ध सेठी दनावा का इकलौता बेटा था और मैं भाग्यहीना उसकी माता हूँ। दुख है माता पर यदि मेरे पुत्र बनने से तेरा कुछ उपकार होता तो मैं तेरा पुत्र हूँ। उपकार बहुत हो सकता है पुत्र, मैं पुत्रहीना स्त्री हूँ। यदि राज्य के सेवकों को ये खबर लग जाए तो वे मेरा सब धन राजकोष में उठा ले जाएँगे। इसीलिए पुत्र, तू मेरा पुत्र बनकर मुझे कृतार्थ कर। किंतु माता, मैं कृत संकल्प हूँ। कोई हानि नहीं, तू मेरा मनोरथ पूर्ण करके अपना संकल्प पूरा कर लेना। तेरा मनोरथ क्या है माता? मेरे पुत्र की चार वधूटियाँ हैं, चारों ही कुलीना, सुंदरी और तरुणी हैं। मैं तुझे नियुक्त करती हूँ तो उन चारों में धर्म पूर्वक एक एक क्षेत्र पुत्र उत्पन्न करके करने तक मेरा पुत्र बनकर मेरे घर रह, मैं तुझे शुल्क दूँगी।
तो ऐसा ही हो माता, मैं तेरा प्रिय करूँगा, परंतु शुल्क इच्छा अनुसार लूँगा। मेरा पति धनावा सेठी सहस्त्र भार स्वर्ण का अधिपति था और उसके साथ साथ बाद देश विदेश में चलते थे। सो तू शुल्क की चिंता ना कर, मैं तुझे यथेक्ष शुल्क दूँगी। तो माता, मैं तेरा पुत्र कृत पुण्य हूँ। वृद्धा उसे घर ले आई। विधिका में घुसते ही उसने ज़ोर ज़ोर से रोना चिल्लाना आरंभ किया। अरे लोगों, मेरा भाग्य देखो, मेरा मरा पुत्र जी उठा है। अरे मेरा पुत्र आया है, मेरा पुत्र कृत पुण्य, आहा, मेरे घर का उजाला, ये मेरा कृत पुण्य है। बुढ़िया का रोना चिल्लाना सुनकर गली मोहल्ले के बहुत जन स्त्री पुरुष एकत्र हो गए। वे उन दोनों को घेर कर चलने लगे। वृद्धा कृत पुण्य का हाथ थाम अपने घर के द्वार पर आकर ज़ोर ज़ोर से रोने चिल्लाने लगी। हाय हाय, ये मेरे पुत्र की दुर्वस्था देखो री। लोगों, सेठी धनावाह के इकलौते पुत्र ने कितना दुख पाया है। बहुत लोगों ने बहुत भांति सांत्वना दी। बहुत कौतिक और आश्चर्य से हर्षदेव के उस जघन्य रूप को देखते रहे। वृद्धा ने सेवकों को एक के बाद दूसरी आज्ञा देना आरंभ किया। नापित को बुलाओ, मेरा पुत्र छोर करे। जल गरम करो, उसे सुवासित करो। अब मर्दक और पीठ मर्द को बुलाओ, पुत्र का अंग संस्कार करो। देखते ही देखते दास दासियों और सगे संबंधियों की दौड़ धूप से हर्षदेव छोर करा, स्नान उपटन करा, बहुमूल्य कोशे धारण कर अपने उपादान के सहारे नगर पौन जनों से घिरा, सुवासित पान के बीड़े कचरने और अपने भूत भविष्य पर विचार करने लगा। घर में विविध पकवान पकने की सुगंध फैल गई। वृद्धा ने चारों बहुओं को उपटन लगा, नख शिख से श्रृंगार कर पाटंबर धारण करने का आदेश दिया। वधुओं में जो ज्येष्ठा थी, उसने एक बार अच्छी तरह झांककर पति को देखा। देखकर उसका मुख सूख गया। उसका नाम प्रभावती था। उसने सोतों को बुलाकर भयपूर्ण स्वर से कहा, अब भूमे भूमे ये कौन है री? ये तो सेठ का पुत्र नहीं है। सबने गवाक्ष में से झाँक कर देखा। सबने कहा, अब भूमि नहीं है, ये हमारा पति नहीं है, ये कोई धूर्त वंचक है। तो चलो माता से कह दे। चारों जनी सास के पास पहुँची। वृद्धा ने उन्हें देखकर कहा, अरे ये क्या रही तुम लोगों ने अभी तक श्रृंगार नहीं किया? शांत बेला तो हो गई, और मेरा पुत्र? किंतु माता, ये तुम्हारा पुत्र नहीं है, कोई धूर्त वंचक है। ज्येष्ठा ने वृद्धा की बात काटकर कहा। वृद्धा ने भ्रुकुटी में बल डालकर कहा अच्छा मेरे पुत्र को तुम क्या मुझसे अधिक जानती हो? यही पुत्र मेरा पुत्र कृत पुण्य है।
ये नहीं है माता। परंतु जब मैं कहती हूँ तब तुम्हें भी यही कहना चाहिए। परंतु हमने उसे भली भांति देख लिया है। चुप, मैंने इसे नियुक्त किया है। वधुआ का मुँह सूख गया और उनकी वाणी कंठ में अटक गई। वह भयभीत होकर सास का मुँह देखने लगी। वृद्धा ने कहा, यहाँ आओ, देखो, तुम समझदार और बुद्धिमती हो। मूर्खता करके बने बनाए खेल को मत बिगाड़ देना। तुमने देख ही लिया है, वह सुंदर, स्वस्थ और कुलीन है। तुम और मैं पुत्रहीना स्त्रियाँ हैं। ऐसी अवस्था में देश के कानून के आधार पर राजपुरुषों को जो ही इस बात का पता लग जाएगा कि हम पुत्रहीना स्त्रियाँ हैं तो राजपुरुष हमारी सारी संपत्ति को हरण करके राजकोष में मिला देंगे। तब हमें हमने, हमें अपना सब स्वर्ण रत्न घर बार खोकर पत की भिखारनी होकर रहना होगा। परंतु इस नियुक्त पुरुष के द्वारा तुम चारों एक एक क्षेत्रिज पुत्र उत्पन्न कर लोगी तो वे ही हमारी इस अतुल संपदा के भोक्ता होंगे और तुम कुलवधु बनकर रहोगी। सब भोगों को भोगोगी। अब ये कोई अधर्म की बात नहीं है। प्राचीन नारियों की धर्म की रीति है। शांतनु के धर्मात्मा पुत्र भीष्म ने इसी धर्म को अपनाकर कुरुवंश की रक्षा की थी। ऐसे अनेक उदाहरण हैं। इससे मैं तुम्हारे सुख कल्याण के लिए जैसा कहती हूँ, तुम उसी प्रकार आचरण करो। इसी में तुम्हारा और मेरा कल्याण है। बुढ़िया की बातें अंततः वधूटियों के मन में घर कर गई और उन्होंने उसके आदेश के अनुसार इस नियुक्त पुरुष को पति भाव से स्वीकार कर लिया। इस प्रकार हर्षदेव अपने संकल्प को भूल, धन संपदा, ऐश्वर्य और युवती स्त्रियों के सुख में डूब गया। कृतपुण्य होकर वह सेठी पुत्र का संपूर्ण अभिनय करने लगा। किसी को भी उस पर संदेह नहीं हुआ। अब जिन्होंने संदेह किया, उन्हें बुढ़िया ने साम, दाम, दंड, भेद से वश में कर लिया।